MS Excel की इस वीडियो में आज हम जानेंगे फॉर्मेट ओनली top और Bottom Ranked वैल्यू के बारे में, वो भी कंप्लीट डिटेल में। साथ में हम इसे एग्जांपल के साथ यूज़ करके भी देखेंगे। इसको यूज़ करने के लिए मैंने ऑलरेडी एक्सेल की शीट पे डेटा बना रखा है। प्रैक्टिस के लिए इस एक्सेल की फाइल को आप वीडियो की डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर लेना। फॉर्मेट ओनली top और Bottom Ranked वैल्यू को यूज़ करने के लिए हमें जाना होता है Conditional Formatting में। इसके बाद न्यू रूल पे क्लिक करेंगे। इसके बाद अपने रूल को सिलेक्ट करेंगे, फॉर्मेट ओनली top और Bottom Ranked वैल्यू को। इसमें हमें दो फॉर्मेट मिलते हैं, top और बॉटम, यानी आप टॉप वैल्यू को फॉर्मेट कर सकते हो और बॉटम वैल्यू को भी फॉर्मेट कर सकते हो। यहाँ पर हमें अपना नंबर देना होता है जितनी वैल्यू को आप हाईलाइट करना चाहते हो, यानी उसमें फॉर्मेट देना चाहते हो। जैसे कि मैंने यहाँ पर 15 स्टूडेंट का डेटा बना रखा है, जिसमें मैंने स्टूडेंट के नेम, तीन सब्जेक्ट लिख रखे हैं, तीनों सब्जेक्ट के मार्क्स और स्टूडेंट के टोटल मार्क्स निकाल रखे हैं और परसेंटेज भी निकाल रखी है। अब मैं चाहता हूँ टॉप थ्री स्टूडेंट के मार्क्स को हाईलाइट करना, सेल में फॉर्मेटिंग देना। तो यहाँ पर मैं सभी स्टूडेंट के टोटल मार्क्स को सिलेक्ट करूँगा। इसके बाद Conditional Formatting, न्यू रूल पे जाएंगे। यहाँ पर फॉर्मेट ओनली top और Bottom Ranked वैल्यूज़ को सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर टॉप को सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पर हमें जितने स्टूडेंट के मार्क्स को हाईलाइट करना है टॉप से, यहाँ पर उतने नंबर दे देंगे। तो मैं तीन स्टूडेंट के मार्क्स को हाईलाइट करना चाहता हूँ, जो टॉप थ्री स्टूडेंट हो उनके मार्क्स को, तो मैंने थ्री दिया। अगर आप फाइव करना चाहते हो तो फाइव दीजिए, टेन करना चाहते हो तो टेन दीजिए। इसके बाद यहाँ पर हमें फॉर्मेट देना होता है। तो देखिए यहाँ पर अभी नो फॉर्मेट सेट आ रहा है क्योंकि हमने कोई भी फॉर्मेट नहीं दिया। फॉर्मेट पे क्लिक करेंगे तो हमारे पास फॉर्मेट सेट विंडो आ जाएगी और यहाँ पर हमारे पास number format, font format, border, fill मिल जाता है। तो आप इसमें से कोई भी फॉर्मेट यूज़ कर सकते हो। इसके अलावा आप मल्टीपल फॉर्मेट भी दे सकते हो, यानी आप एक ही बार में आप नंबर फॉर्मेटिंग, फॉन्ट, बॉर्डर, इन चारों को भी दे सकते हो। तो अभी देखिए मैं सिंपल यहाँ पर ग्रीन कलर को सिलेक्ट कर रहा हूँ, जो कि हमारे टॉप थ्री स्टूडेंट के लिए होगा। अब यहाँ पर मैं ओके पे क्लिक कर रहा हूँ तो देखिए प्रीव्यू में ग्रीन कलर दिखा रहा है। जैसे ही मैं ओके पे क्लिक करूँगा तो जो हमारे टॉप थ्री स्टूडेंट के मार्क्स होंगे उनके सेल में ग्रीन कलर आ जाएगा, यानी वो सेल ग्रीन कलर से फिल हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर ये हमारे टॉप थ्री स्टूडेंट के मार्क्स है जो कि ग्रीन कलर से उनके सेल फिल हो गए। ऐसे अगर आप बॉटम से जो थ्री स्टूडेंट के मार्क्स के सेल को हाईलाइट करना चाहते हो, यानी उसमें कलर देना चाहते हो, तो आप यहाँ पर मार्क्स को सिलेक्ट करिए। आप अपनी वैल्यू में, यानी अपने जो भी आपकी वैल्यू आपने टाइप कर रखी है सेल में, उस पर आप मल्टीपल Conditional Formatting भी लगा सकते हो। जैसे मैंने अभी इसमें टॉप के लिए लगाई, इसी में मैं बॉटम की भी लगा सकता हूँ। तो मैंने सभी स्टूडेंट के मार्क्स सेलेक्ट करे, Conditional Formatting, न्यू रूल, और यहाँ पर फॉर्मेट ओनली top और Bottom Ranked वैल्यूज़ पे गए। और अब देखिए मैं बॉटम को सिलेक्ट कर रहा हूँ और यहाँ पर मैं बॉटम से थ्री स्टूडेंट के मार्क्स को हाईलाइट करना चाहता हूँ, तो यहाँ पर मैंने थ्री दिया। अब यहाँ पर मैं फॉर्मेट पे क्लिक करूँगा और यहाँ पर जो कलर है मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ यहाँ पर ऑरेंज, ठीक है। ओके पे क्लिक करेंगे तो जो बॉटम से थ्री स्टूडेंट के मार्क्स होंगे वो ग्रीन सॉरी वो ऑरेंज कलर से हमारे सेल फिल कर देगा, ठीक है। उनके जो सेल हो गए वो ऑरेंज कलर से फिल हो जाएंगे। तो देखिए ये बॉटम से थ्री स्टूडेंट के मार्क्स है जो कि ऑरेंज कलर से फिल हो रखे हैं, और जो टॉप थ्री स्टूडेंट के मार्क्स है वो ग्रीन कलर से फिल हो रखे हैं। आप यही परसेंटेज में भी यूज़ कर सकते हो। तो देखिए मैंने यहाँ पर परसेंटेज सेलेक्ट करी, Conditional Formatting न्यू रूल, और यहाँ पर format only top and bottom rules पे जाएंगे। यहाँ पर टॉप, तो मैं चाहता हूँ टॉप थ्री स्टूडेंट की जो परसेंटेज है वो हाईलाइट हो जाए, यानी उनमें फॉर्मेट आ जाए। फॉर्मेट पे जाएंगे। अब देखिए यहाँ पर मैं आपको मल्टीपल फॉर्मेट दे के बताऊंगा। जैसे कि मैंने ग्रीन दे दिया जो कि हमारे सेल का कलर होगा, सेल फिल हो जाएगा। बॉर्डर दे देते हैं। बॉर्डर के लिए यहाँ पर स्टाइल सेलेक्ट कर सकते हो, जैसे कि मैंने यहाँ पर डैश सेलेक्ट कर ली और यहाँ पर बॉर्डर का कलर येलो, और यहाँ पर आउटलाइन पे क्लिक करेंगे तो देखिए आप प्रीव्यू दिखा रहा है। इसके अलावा मैं फॉन्ट भी देना चाहता हूँ, तो देखिए हमारा जो फॉन्ट का कलर हो वो हो जाए यहाँ पर वाइट और बोल्ड इटैलिक देना चाहेंगे यहाँ पर, ठीक है, ओके। तो देखिए यहाँ पर बॉर्डर हमारा येलो कलर से आ रहा है डॉट वाला, और यहाँ पर ग्रीन कलर से सेल फिल होगा, और यहाँ पर हमारा जो फॉन्ट का स्टाइल है वाइट है और बोल्ड इटैलिक, ठीक है। तो ये परसेंटेज टॉप थ्री स्टूडेंट की परसेंटेज के सेल पे ये वाला फॉर्मेट आएगा। देखिए अब ऐसे हम बॉटम से भी कर सकते हैं, तो मैंने सेलेक्ट करा conditional formatting new rule, format only top और Bottom Ranked वैल्यू, ठीक है, बॉटम, और यहाँ पर मैं दे देता हूँ थ्री। फॉर्मेट पे जाएंगे। अब देखिए यहाँ पर नंबर फॉर्मेट वगैरह भी यूज़ कर सकते हो, कस्टम वगैरह अगर आप देना चाहो, ठीक है। तो मैं यहाँ पर कस्टम दे देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैं सिंपल यहाँ पर मैं स्क्वायर ब्रैकेट में रेड लिख देता हूँ, ठीक है। तो जो बॉटम से थ्री स्टूडेंट की परसेंटेज होएगी वो उनका जो फॉन्ट का कलर होगा वो रेड कलर से हाईलाइट हो जाएगा, ठीक है, ओके देन ओके। तो देखें यहाँ पर ये हमारी टॉप थ्री स्टूडेंट की परसेंटेज है, ठीक है। ये जो डेसिमल आ रहे हैं अगर आप इनको हटाना चाहते हो तो इंक्रीज डिक्रीज का यूज़ करके भी आप हटा सकते हो, ठीक है। अब देखिए इसमें हमें एक और चीज़ मिलता है, मैं आपको एक बार और दिखा दूं। मैंने यहाँ पर सबसे पहले इन वैल्यू को सिलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पर Conditional Formatting न्यू रूल्स पे जाएंगे, top format only top and bottom rank value, और देखिए यहाँ पर हमें परसेंटेज का एक चेकबॉक्स मिलता है, ठीक है। अब ये देखिए ये होता है परसेंटाइल के लिए। अगर आपको परसेंटेज एंड परसेंटाइल के बारे में नहीं पता तो मैंने इस टॉपिक पे वीडियो बना रखी है, आप देखना, उस वीडियो को देख के आप समझ जाओगे कि परसेंटेज और परसेंटाइल में फ़र्क क्या है। अभी देखिए अभी जब मैंने इस पे परसेंटेज पे करा, यहाँ पर थ्री करा, तो इसने टॉप थ्री स्टूडेंट के जो मार्क्स थे उनको हाईलाइट कर दिया। लेकिन जब मैं इसको चेक करूँगा, ठीक है, और यहाँ पर मैं फॉर्मेट दे देता हूँ कोई, जैसे कि मैं फिल पे जा रहा हूँ और यहाँ पर मैं ब्लू कलर, ओके, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर मैंने इसको चेक करा, अब मैं जब ओके पे क्लिक करूंगा तो ये सिर्फ 70, यहाँ पर देखिए जो हमारी जो लोएस्ट है, सॉरी हाईएस्ट है, सिर्फ उसी को ही हाईलाइट करा, इसने टॉप थ्री परसेंटेज को हाईलाइट नहीं करा, ठीक है। तो ये क्यों नहीं करा, सबसे पहले तो मैं कंट्रोल जेड कर देता हूँ, मैं आपको बता देता हूँ, <laughs> ठीक है। न्यू रूल पे जाते हैं, फॉर्मेट ओनली। अब देखिए ये होता है परसेंटाइल, ठीक है, परसेंटाइल। परसेंटाइल क्या करेगा, यहाँ पर सबसे पहले जो आपकी जितनी भी परसेंटेज है उन सभी को काउंट करेगा, ठीक है, एक तरीके से जोड़ लेगा। उसके बाद उसमें वो जो हाईएस्ट परसेंटेज, जैसे कि टॉप टेन परसेंटेज में जितनी भी स्टूडेंट की परसेंट आएगी उन सभी को हाईलाइट करेगा, टॉप ट्वेंटी परसेंट में जितनी आएगी उनको हाईलाइट करेगा, ऐसी top thirty, top five, top fifty, top तो टॉप सेवेंटी, तो इस तरीके से वो पर, परसेंटाइल वर्क करता है। ऐसी बॉटम से भी टॉप टेन में जितनी आएगी, जैसे कि यहाँ पर देखिए बॉटम ले रहा हूँ, ठीक है, और यहाँ पर मैं फॉर्मेट पे जा रहा हूँ, ब्लू कलर सेलेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर बॉटम से जो हमारी सबसे कम है वो है थर्टी फोर, तो ये थर्टी फोर को ही हाईलाइट करेगा, ठीक है। इसको डिटेल में समझने के लिए आप परसेंटेज एंड परसेंटाइल वीडियो को देखना, उस वीडियो को देख के आप अच्छे से समझ जाओगे कि किस तरीके से वर्क करता है। तो इस तरीके से हम फॉर्मेट ओनली टॉप और Bottom Ranked वैल्यू को यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको इसमें कोई भी डाउट या कन्फ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट कर देना, मैं क्लियर कर दूंगा।